हेलो टू आल प्ली सब्सक्राइब दे चैनल प्रेस बैल इकन फर मोर वीडियो अपडेट्स तुड़े इस 24 अक्टूबर ऑफ 2020 एन इस सेड़े टुड़े चली आज आज अनले से शुरू करने से पहले कुछ कुछ पूल लेता है आप उनका जवाब कमें सेक्षिन में दें ज दूसरा कोशन आता है ऐसी कौन सी स्टेट है जहां पर ट्राइबल पॉपलेशन सबसे जाता है इंडिया में वे स्टेट का नाम को बताना है ये दोनों कोशन का जवाब आपका में सक्षिन में दें जो कोई वीडियो देखे इसे तो कहें किता है प्लीज इन आंसर को जरू जाएंगे जो हम बात करेंगे पूरी analysis वो आपको वहाँ पे मिल जाएगी साथ हम लोग telegram में answer writing भी करते हैं जैसे आप देख सकते हैं इंग्लिश में हिंदी में लोग लिखते हैं तो हम उसकी checking की जाती है क्या क्या पॉइंट शूट रहे हैं वो सब चेक किये जाते हैं उसके हिसाब से तो पर दे यहां पर questions अप्लोड होते हैं अंसर लिखे जाते हैं जिससे एक perfect answer बनाने की बात की जाती है चलिए आज की चुरो करते हैं पहली न्यूस देखते हैं हम लोग चलिए आज की पहली न्यूस आती है पाकिस्तान तुस्टे ओन FATF grey list तिल 2021 क्या गते हैं कि पाकिस्तान FATF Financial Action Task Force की grey list में रहेगा 2021 तक SS में कह पाकिस्तान को grey list में रखा जाएगा कहा जा रहा था कि वह अपने जो चैब कहते हैं लोन्स हैं अगर फुल्फिल नहीं करता तो उसे black list में कर दिया जाएगा लेकिन अभी कहते हैं उसे grey list में रखने की बात की गई है पाकिस्तान फ्रग्री लिस्ट में रहेगा था हम लोग देख लेते हैं यह grey list क्या होता है FATF का black list क्या होता है यह देख लेते हैं FATF क्या होता है इसको देख लेते हैं चले अलग से देख लेते है FATF FATF एक Intergovernmental Organization जिसे बनाया गया था 1989 में initiative था G7 countries का जो money laundering practices थी उनको combat करने के लिए FATF का जो secretary trade है वो उसका is house at the OECD headquarters OECD headquarters है Paris में वहाँ पर है इसमें 3 plenary meetings होती है in the course of each 12-month rotating presidency जो 12 महीन में presidency इसमें rotate करती है उसमें 3 plenary meetings होती रहती है 2019 में FATF consists of 37 member jurisdiction 2019 तक 37 members का jurisdiction था इसमें क्या गते हैं यह इंडिया became an observer at the FATF in 2006 2006 से ही इंडिया observer था और क्याकते है 2010 में इंडिया 34th country member हो गया FATF का EAG of FATF EAG एक regional boundary है जो comprise कर थी 9 countries की इंडिया रशिया चाइना का जागिस्तान के जिकिस्तान तजीकिस्तान तुर्मेकिस्तान उज्वेकिस्तान और बिलेरस यह associate member है FATF का FATF का रोल क्या होता है यह global economy को rise करना international trade बनाना recommendations देना financial crime review member policies इन सब पर इनको सिल लडने के लिए because money launderers और जो other techniques है जो avoid कहती है apprehension the FATF updates its recommendation every five years की हर कुछ सालों में यह अपने recommendations को update करते है इनकी black list और glare list क्या यह देख लेते है black list black list means no call for call for action जो एक common short end description है FATF list का non cooperative country और territories जो non cooperative countries और territories है जिनके उपर कहते लोन्स हैं बहुत ज्यादा वो अपने fulfill नहीं कर रहे है loan वो जो corporate नहीं कर रहे हैं बागी country उसके साथ उन्हें black list में रखा जाता है gray list क्या होती है gray list वो countries होती है जो consider safe haven for supporting terror funding and money laundering ऐसी country जिने कहा जाता है कि वो terror funding provide कर रहे है terrorism को और करते हैं money laundering कर रहे हैं तो उनको gray list में रखा जाता है तो यह दो होते है black list और gray list यह आप याद रखेगा कभी पूछा भी जा सकता है या आप कहते हैं इस तरह के अगर मेंस में question आता है तो यह भी आप mention कर सकते हैं उसमें चलिए अगली news देखते हैं लो अगली news आती only move on Nepal में प्राइम प्राइम निस्टर हैं नेपाल के उन्होंने कलपानी जो कलपानी इश्यू था उस पर KP तो उसमें उन्होंने old map दिखाया ना कि नया map तो इससे माना जा रहा है कि वह एक softer hand दिखा रहा है आप क्या किते हैं दो खरिफ क्रॉप्स का नाम बताएं दो चलिए इसमें लिखाया कि जो पंजाब ने विट्स किया एक इस टबल बनिंग का इंसिडेंट्स का यह खरिफ सीजन के का है जो पैड़ी हर्वेस्टिंग गेंग पेस है जिस खरिफ सीजन में क्याकते बहुत जादा इस्टबल बनिंग हुई है उसके करण बहुत ज़दा डैमेज हुआ है इसमें वही बात की गई इसमें यह भी का गया है पंजाब सो फार है चली अगली न्यूस देखते हैं अगली न्यूस आती है वर्क और न्यू पार्लिमेंट बनने वाला है कंस्ट्रेक्शन लाइक्री टू बी कंप्लीटेड़ बैं अक्टूबर 2022 कि जो कंस्ट्रेक्शन है उसका 2022 तक कहा जा रहा है कि उसका कंस्ट्रेक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके जो वर्क है उसपर दिसेंबर से स्टार्ट होने की बात ही गई है इसमें लिख्या गय और जो सेंटर पब्लिक वर्क्स डिपार्मेंट है उनके जो ऑफिशल्स है उन्होंने इनफर्म किया लोग सबाइब स्पीकर ओम बिल्डा को दूरिंग ए रिवीव मीटिंग लिए उसमानों ने यह पताया जो एक्जिस्टिंग पार्लिमेंट हाउस इसेप्शन है सेक्यूर कि वह उसको और स्पेस्ट किया जाएगा उसमें जिससे जो और परलिमेंटरी फंक्शन होते रहते हैं वहाँ पर अच्छे सो हो सके और क्या नई बिल्डिंग के साथ इंशोर किया जाएगा कि उसका यूसर्स भी अच्छी तरह से हो ऐसा ओफिसर्स ने बता है जो नई बि अगली न्यूस देख देम लोग आज का पहला एडिटोरियल आता है टिकिंग ऑन दसेंटर सेंटर सेंटर अग्रीव्ट बाइट अपने अपने तरह से एक्शन ले रहे हैं लेजिस्लेटर वे में में जो स्टेट्स हैं जो सेंटर फर्म लाउस जो तीन अग्रिकल्टर बि और लीगल वे में जैसे हमने देखा कि पंजाब का एफ़र्ट जो था स्टेट अमेंडमेंट्स करके कि उन फार्म लोज क्याकते हैं पंजाब में लागू ना हो तो वह भी एक लीगल मेजर था और लेजिस्लेटिव मेजर भी था क्योंकि हम एक तरह से तो क्याकते हैं उनको रोकने के लिए एक अमेंडमेंडमेंड और करना हो सकता है क्योंकि एग्री कल्चर किस लिस्ट में आता है आपको बताईए आप बताईए कमेंट सेक्षिन में एग्री कल्चर किस में आता है स्टेट लिस्ट में की सेंट्रल लिस्ट में यह आपको ब अपना देख रहा है कि उसने अपने सब लीगल मैजर्स करने की कुछ ना कुछ कोई मैजर्स निकालने की बात की जा रही इसमें जैसे हमने देखा जो अकाली दिल था जो एक क्या कि एंडिये का एक पार्टी था कि कोलिशन गौवर्मेंट का पार्ट था तो उसने भी उनको म के बिनिस्टर से उन्हों नहीं भी design कर दी अपने पोस से उससे पुरह दिखा जा सकता है कि कैसे opposition कि अपोस किया रहे हैं इन लौस को तो इस तरह की steps स्टेट सगर लेते हैं एमेंट्मेंट करके इन लौस को unemployment होने से रोकते हैं तो यह एक लीगल मेजल से और यह किया जा सकता है बिल साइट करता है एक अग्रिकल्चर सेंसर्स दो जाब 15 से 16 तक जो आर्ग्यू करता है 86.2 फार्मर्स को कि ओन लेस्ट देन 5 इकर की जो बताता है कि 5 इकर से लेन इक काम है 86.2 फार्मर्स की और मजोर्टी ओव देम लेस्ट दन 2 इकर और जो मेजोर्टी उसमें है उन पर पास 2 इकर से भी काम है तो इस लिम्टेर और और नो एकसे टू मल्टिमार मार्केट या बैंट बी हैंडि कैप वाय नेगुचेटाट्स कान्राइज प्रायट प्राइज काथ अगर ऊगोशीट करेंगे फेड़ कांटाइज प्राइज के साथ इत्यक्ति कम लेंड के साथ तो उनके साथ उनको एक तरह से घाटा होने की बहुत ज़्यादा चांस है तो इन तरह के लॉज लाने से उन लोग को सबसे ज़्यादा काटा होगा जिनकी लैंड बहुत काम है तो इसलिए इंप्लिमेंट करना पूरे स्टेट्स में हर जग है तो यह ज़्यादा जूरी होना नहीं चाहिए चलिए अगली न्यूस देखते है अगला एडिटोरिय लाता है है हिटिंग वेर इट हर्ट कि जैसे हमने देखा कि यूएस एलेक्शन आ रहे है तीन नवंबर को एलेक्शन है तो हमने देखा कि जो ट्रॉम का एड्मिंस्टेशन है वो अपना हर वे में उसे चेंज करना है कि उसके इन फेवर में इसने वीजास थे उनको टैंप्ररी इशू करने से रोग दिया है कि जो एक्षवन भी स्पेशल्टी एस्केल्ड वीजा के टेग्री लोग आते थे जिसमें इंडियन्स आते थे जो में बहुत ज़्यादा मेजॉर्टी में लोग आते थे जिस वीजा पर उसको रोग दिया एक्षन इसलिए है कि नमबर 3 को प्रेशिडेंशल ऑर चाहते हैं कि जो वहां के लोग है उन्हें सपोर्ट करें इस तरह के स्टेप देखें कि हम वहां के लोग को जॉब देना चाहते हैं ना कि बाहर के लोग इस बात पर ही वो लोग केगते हैं पूरा ज्यादा चल आ है का रूल तो यह H-1B वीजा होता क्या है इसको हम लोग अलग से देख लेते हैं किस पर पूरा एलेक्षिन लोग खेल है H-1B वीजा यह वीजा है United States का जो अंडर the Immigration and Nationality Act आता है Section 101A 15H जो एलाय कोड़ता है कि US Employees Employee कर सकते हैं लिए सेंप्रली कर सकते हैं कुछ सालों के लिए दो तीन साल के लिए किसी भी work foreign workers को जो स्पेश्याइल हो किसी work के लिए तो यह specialized knowledge जो किसी अब यह bachelor degrees हो या work experience हो equations तो उसको दिया जाती job जो duration होता है stay care of 3 साल होता है और extend किया जा सकता है चैसल के लिए उसके बाद visa holders को reapply करना होता है, पहले जो H-1B visa था उसमें H-1 visa के अंदर आता था H-1 visa of the Immigration and Nationality Act of 1952 लेकिन इसे split कर दिया गए H-1A जो nurses के लिए और H-1B जो Immigration Act है जो कहते हैं आता है मेली जिसमें specialized knowledge वाले persons आते हैं मेली जो इंडियन से लोग आते हैं लगबक 65,000 H-1B visa हर साल दिया जाता था लेकिन इस साल इसे temporarily block कर दिया गया है, stop कर दिया गया है चलिए अगली news देखते हैं अगले editorial हाता है metrics of world happiness in the Muslims of India इसमें कहा गया है जैसे हमने देखा ए जो majorityism की RSS Chiefs का recent statement जो था वो reassure करता है कि community of its family कि उन्होंने जो कहा कि of repeated repeated statement that the happiest Muslim in the world are in India कि जो सबसे खुश्च मुस्लिम है पूरे वर्ड में वो इंडिया ही में रहते हैं ऐसा RSS Chiefs मोहन भागवन का कहना था उन्होंने कहा India should compare itself with the scavenian countries rather than some of the regressive Muslim regimes कि उन्होंने जो other जो Muslim regimes हैं उनसे compare करना चाहिए ना कि Scandivian countries से क्योंकि जहां पर Indian Muslim है वो सबसे ज्यादर concerned किया जाते हैं उनकी बाते सुनी जाती ही Indian democracy के साब से और उनका हर way में step देखा जाता है तो इसमें ये बात की गई है तो इसमें दो इंडेक्स आते हैं एक World Hunger Index और एक World Happiness Index पहला आता जिसमें इंडिया की रैंक 144 है 153 countries में जो काफी सुचनी की बात है क्योंकि इंडिया से बेटर बांगलादेश है 107 रैंक है इसकी स्रिलंका 130 नेपाल की 92 और पाकिस्तान की 66 तो वर्ल्ड हैपनेस रिपोर्ट के हिसाब से तो पाकिस्तान बहुत ही ज्यादा करते हैं happiness report के हि हुआ ज़्यादा है और जो unhappiest country है इन जिनकी रैंक इंडिया से भी कम है वह अफगानिस्तान हो गया 153 साओ सुदान 152 जिंबंबल 151 रवांड 150 तो यह country जो इंडिया से भी कम रैंक है जिनकी unhappiest country है और जो happiest countries है जिनकी रैंक इंडिया से अची है तो उसमें पाकिस्ता जान भी country है और जो first five ranks है इस रिपोर्ट के साथ है वो फिल्लेंड है डेन्मार्क है स्विजर लेंड है आइसलेंड है नौर्वे है जहां पर इसकी country की रिपोर्ट काफी अच्छी है तो हम लोग देख लेती है world happiness report और world hunger index को global hunger index है जिसमें इंडिया की रैंक 94 है world hunger index 2020 के के साथ से होती है अंडर नरिश्मेंट चाइल्ड वेस्टिंग चाइल्ड स्टेंटिंग और चाइल्ड नौर्टाल्टी के साथ से कि लोग है moderate है सीडेस है उसके साथ ग्लोबल हंगर इंडिक्स जॉइंटली पब्लिश किया जाता है concert wildlife worldwide और world hunger life के साथ इससे पहली बाप प जाजर करना और ट्रैक करना hunger पुरा ग्लोबल रिजनल या कंट्री लवल पर इसे कहते हैं कुछ प्राइंडिकेटर से जैसे होगे अंडर नरिश्मेंट उनके हिसाब से चाइल्ड वेस्टिंग जो शेयर ओफ चिल्रें रोटा अंडर एज 5 उनका क्या है low weight for the height की है है कि है चेक किया जाता है scoring बनाए जाती ही फिर ग्लोबल फिलाइंडेक्स निकाला जाता है तो इस तरह से calculate किया जाता है ग्लोबल फिलाइंडेक्स जिसमें इंडिया की राइंक नाइटी फॉर्थ है चलिए अगली न्यूज्स एक अब देखते हैं वर्ट हैपनेस इसमें इंडि 76 countries में से निकाला जाता है ये गैलक वर्ड पोल होता है जो छे वेरिबल्स को देखता है GDP पर कैपिटा शोचल सपोर्ट, हेल्थी लाफ एक्सपेक्टेंसी, फ्रीडम, जैनॉर्सिटी और एपसंस ओफ कर्रप्शन को जो दोज़ा बीस रिपोर्ट है वो दो फर्स तैम रैंक कैसे होता है उसको ये इंडेक्स बनाया गया है चलिए अगली न्यूस देखते हैं अगली न्यूस आती बी रेडी फॉर कुरूशल थ्री मन्त वर्दन ने का जो हमारे यूइन हेल्थ मिनिस्टर हर्स वर्दन उन्होंने का जो तीन मैने आने वाले वो बहुत जाज़ा कु तो जैसे हमने देखा कि जो हेल्थ मिनिस्टर है उन्होंने का कि कोविड एप्रोप्रेट बहेवर जो फेस्टिवल विंटर सीजन में बहुत ज्यादा एसेंशल है क्योंकि फेस्टिवल सीजन में सोचल दिस्टिंग उत्य हो नहीं पाएगी जिसके कारह इंफेक्शन बढ जाती तो अच्छा है नहीं तो हमें और थोड़ा वेट करना होगा और थोड़ा क्याकते हैं एक तरह से स्टेप्स लेने होंगे से रोकने के लिए चली अगली नीज देख थे अगली नीज अगली नीज थी डबलो एच एल्टेट इंडिया टू वाइस ओन जन्वरी 11 कि NCD लिइना में जो डिसंबर 12 से सब्डेशंबर 29 तर तो उन्होंने कहा था हुआ इंडिया को इन्वर्म कर दिया था एलर्ट भी कर दिया था कि को रोना वाइरस इंडिया में आ सकता है उसे पूरे स्टेप से लेनेसे ही इसको कंट्रोल करने के लिए जिससे इंडिया ना आप इसे ट्रांसफर्म कर दिया गयता नेशनल सेंटर फोर डिसीज कंट्रोल जो सब्सक्राइब करता है इसके मेजर फंक्शन्स करता है इंडर्टेक करता है कंट्री यह इंगेज करता है जन्रेशन डेस्टिनेशन ऑफ नौलेज इन विरिस एरियास दिसे एपिडेमिलोजी हो गया सर्विलेंस हो गया लेबिटरी सोगे इन पर इस इंस्ट्यूट का हेड़कॉर्टर डेली में है डबलो एचो डबलो एचो वल्ट हेल्ट जैसे शेपिंग डबलो एचो प्रोवाइट करता है लीडर्शिप ग्लोबल हेल्ट मैटर्स में जैसे शेपिंग दर हेल्थ रिसर्च एजेंडा को शेप करने में इसकी फंक्शन शुरू ही थी सेवन टैप्र नाइंटीम पॉट्टिएट में इसके अबजेक्टिप्स क्य करती है इसके फंक्शन क्या होते हैं यह पॉलिशी जो ऑगनाजेशन की उनको डिटर्माइन करना पॉलिशी बनाना सुपर वाइस करना उस पर रिपोर्ट करना एक्नॉमिक एंस सोचल कॉंसे इन अकॉर्डेंस वित अनी एग्रिमेंट जो पास हुआ ऑगनाजेशन ये नि झाल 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 झाल